नमस्कार मेरे चैनल पर आपका स्वागत है देखिया आद मैं आपके लिए बहुत प्यारा पैटर्न लेकर आई हूं यह नेट वाला पैटर्न है ऐसी यह बनेगा इसको आप गर्ल्स के लेडिस के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं इसकी भी बनाईए जैकेट द बनेगे लगें कुर्ति बनाई एकिसी में प्रोजेक्ट परियो्डे तो यह बहुत सुन्दर लगेगा बच्चों के भी डाल सकते यह बनाने बंदे में इप बनाने में भी बहुत असान आप ऐसा ल inappropri कर से água कम ब्ष sendiri ऐसा नजर आता है chyba उल्टी सलाइ Ye Ve सिर्फ सीधी सलाई में डलेगा तो जल्दी बनके तियार हो जाता है कि इसके लिए हमें 10 के मल्टीपन में फंदेलेंगे 10 10 10 10 प्लस 2 इसका पंद एक और एक दो एसके फंदेल यहां मैंने 32 फंदेलें 10 10 10 30 एक फंदा इसका लास्ट में बिगिनिंग में तो 32 लेके मैं मैंने एक बनाया है तो इसी को मैं आगे बना कर दिखाती है मैंने कैसे बनाया है जो यहां से बनाया है पहले सलाई से वह यहां से हम दुबारा शुरू करेंगे और अब इसको मैं तीसरी बार यहां से शुरू कर रहे हैं वहीं सलाई बनेंगे तो आए इसको में स्टार्ट करते ह पहला फंदा इसका है बनाए यह उतार है आपकी मर्जी अब 8 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और ये 8 हो गया ना 2, 4, 6, 8 अभी 2 का 1 करेंगे एक गट गया तो हमें फंदा बढ़ाना है सिकर लिया एक फंदा बना लिया 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7 और ये 8 हो गटाया है तो बढ़ाएंगे धागा आगे करके बढ़ जाएगा फिर 8 फंदे लेंगे दो, 3, 4, 5, 6, 7 और ये 8 ये दो का एक करेंगे दागा आगे करेंगे और ये इसका फंदा है लास्ट का फंदा इसको एक को बना लेंगे इस पूरी डिजाइन में पूरी प्रोजेक्ट में उल्टी सलाई पूरी उल्टी होगी तो ये उल्टी सलाई है इसको उल्टा कर लेते हैं ये टोड़ल 18 सलाई का है पैटर ये मारी दूसरी सलाई है दो सलाई हो गई है तीसरी सलाई है और सीधी सलाई है एक फंदा उतार लेंगे पहले हमने 8 बनाए थे अब 7 बनाएंगे 2 3 4 5 6 और ये 7 2 4 6 7 दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा बना लेंगे फिर 1 2 3 4 5 6 और ये 7 दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे और ये जो फंदा जाली वाला था इसको बना लेंगे उसके बाद 7 फंदे 2 3 4 5 6 और ये 7 दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे जाली वाला फंदा और इसका फंदा इनको बना लेंगे चोथी सलाई आ गई है और ये उल्टी सलाई है ये सलाई उल्टी पूरी उल्टी बनाएंगे अभी हमारी पांचवी सलाई है और सीधी सलाई है एक फंदा इसका बना लिया एक दो तीन चार पांच छे पहली सलाई में आठ फंदे बना के दो का एक करा था तीसरी सलाई में साथ फंदे बना के दो का एक करा था हम छे बना के करेंगे दो चार छे दो का एक कर दिया एक बढ़ा लिया फिर ये दो का एक करेंगे दो बारी करेंगे इसको फिर ये छे फंदे एक दो दो, तीन, चार, पाँच, छे और ये दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे, एक फंदा बढ़ गया फिर दो का एक करेंगे फिर धागा आगे करेंगे क्योंकि एक फंदा मारा गटा था एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे दो का एक दागा आगे जो गटा है उसको बढ़ा लेंगे फिर दो का एक करेंगे दागा आगे करेंगे ये गटाया था तो उसको बढ़ाने के लिए दागा आगे करके एक फंदा बढ़ किया और ये फंदा सीधा पांच सलाई हो गए छटी सलाई है छटी सलाई यह उल्टी सलाई है उल्टी सलाई पूरी उल्टी बनाएंगे 6 सलाई हो गए 7 सलाई है और 7 सलाई है एक फंदा इसका बना लिया अब यह 5 फंदे लेंगे 2, 3, 4 और यह 5 5 की बाद 2 का एक दो का एक करेंगे इस फंदे को बना लेंगे देखिए दो चार छे आठ दस ये दस दस फंदे रिपीट होने आपको जितने भी फंदे लेने आखिर तक आपके जितने भी होंगे ऐसे ये फंदे रिपीट होंगे, फिर से एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, दो का एक करेंगे, धागा आगे लाएंगे, जैसे घटाया था वैसे बढ़ गया, फिर से एक दो का एक करेंगे, फिर धागा आगे लाएंगे एक फंदा बढ़ाने के लिए जाली वाला फंदा बना लेंगे फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच की बाद दो का एक, एक गटा था, एक बढ़ गया, धागया आगे कर लिया, यह जाली का फंदा बन जाएगा यहां से जाली बनाने के लिए, अब यह फिर से दो का एक करेंगे, धागया आगे करा, यह गटा था फंदा ये बढ़ गया, अभी जाली वाला फंदा था, जो पहले भी जाली वाला फंदा था, उसको बना लेंगे एक, और ये आखिर का इसका फंदा है, ये दो हो गए, साथ सलाई हो गए, ये उल्टी सलाई है, उल्टी सलाई पूरी उल्टी बनाएंगे, सिधी सलाई आ गई है, और ये मेरी है, उटना अगे सलाई है, पहला फंदा बना लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, इस बार चार करेंगे, आठ करें, साथ, छे, पाँच, अब चार, चार करके दो का एक, दो का एक करा, धागा आगे करा, ये फंदा जिसे गटा था बढ़ गया, फिर दो का एक, ये फंदा गटा तो ये बढ़ गया, फिर एक बारी करेंगे, तीन बारी इस बार करेंगे हम, ये देखिए, दो, चार, छे, आट और ये धागा आगे लेंगे, तो ये दस फंदे हमार हो जाएंगे फिर एक बनाएगे एक दो हैं एक दो तीन और यह चार और यह दो का एक एक जाली फिर दो का एक फिर जाली दो बन गई घटा ये बढ़ गया ये घटा ये बढ़ गया फिर एक बार ये करेंगे फिर ये जाली आ जाएगे एक दो तीन चार और ये दो का एक करेंगे यही पैटर नमरा बार-बार रेपीट होता रहेगा एक फंदा गटा ये धागा आके पिर बढ़ गया फिर एक फंदा गटा धागा आगे करके जाली डालेंगे ये बढ़ गया फिर एक फंदा गटेगा और इसको भी जाली आगे करेंगे तो ये जाली बन जाएगी तीन बारी हमने दो दो गटा ये देखिए अब ये उल्टी सलाई आ गई है उल्टी सलाई पूरी उल्टी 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 सलाई पूरी उल्टी बनाएंगे सीधी सलाई आ गई है 10 सलाई हमारी हो चुके है 11 सलाई है इसको देखिए पहला फंदा बना लिया अब ये 3 फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन दो का एक करा एक जाली फिर दो का एक करा एक जाली और फिर से दो का एक करेंगे और एक ये जाली बनाएंगे अब ये जाली बाला फंदा था इसको बना लेंगे सीधा देखिए दो चार छे आठ दस फंदे हो गए अब फिर से तीन फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन दो का एक करेंगे एक जाली फिर दो का एक करेंगे फिर एक जाली फिर दो का एक करेंगे तीन बारी हमने दो का एक कराया और तीन जाली बनाएंगे एक, दो और ये धागा आगे कराया एक जाली ये बनेगे यह जाली वाला फन्दा बना लेंगे, उसके बाद, एक, दो, तीन, दो का एक करेंगे, एक जाली एक बारी होगे, दो का एक, दो बारी करा, दो का एक जाली बन गई जैसे ये घटा फंदा बढ़ गया अब ये घटा ये बढ़ गया फिर एक बारी करेंगे इसको तीन बार करेंगे दो का एक धागा आगे करके एक जाली बनाएंगे और जाली वाला फंदा बना लेंगे वा फिर उसके बाद ये फंदा बना लेंगे ग्यारा सलाई हो गई है अब ये हमारी बार्वी सलाई है और उल्टी सलाई है इस सलाई को उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे बारा सलाई पूरी हो गई है सीधी सलाई है और ये तेर्वी सलाई है 13 तरो हुआ है पहला पयन इसका बना लिया अभी दो पनाएंगे सीधे एक दो और दो का एक करेंगे दागा आगे करा यह इन गटा पटब पढ़ गया फिर दो बारी दूसरा दूसरी बार करा दागा अगे और तीन बार और अब यह चार बार करेंगे जो कि चार बार हो गया दो चार छे यार्ट दस दस फंद या अब फिर से दो फंद बनाएंगे दो का एक करेंगे एक गटाया, एक बढ़ाया फिर एक गटाया, एक बढ़ाया फिर एक गटाया, एक बढ़ाया ये चार बारी करना है तीन बारी हो गया एक, दो, तीन, ये चौती बार यहां पर हो जाया दागा आगे लिया एक फंदा बनाया और ये दो बनाए दो का एक परा एक बारी करा है दो बारी हो गया तीन बार और ये चार बार हो गया अब धागा आगे लेंगे ये फंदा गटा तब बढ़ गया ये फंदा गटा बढ़ गया अब ये जो फंदा गटा है इसको जाली आगे धागा लेकर आखिर का फंदा बनाएंगे तो यह हमारे पूरे के पूरे फंदे हो जाएंगे अब यह उल्टी सलाई है और यह 14th रो है 14 सलाई हमारे इसके बाद पूरी हो जाएंगे यह पूरी उल्टी सलाई बनाएंगे सीधी सलाई आ गई है और यह मेरी 15th रू है 14th रू 14 सलाई या पूरी हो चुकी है अब देखिए पहला फंदा इसे स्टिच अभी एक फंदा बनाएंगे दो का एक करेंगे एक बारी करा दो बारी करा तीन और यह चार बारी चार बार दो का एक कर लिया और तीन फंदे बढ़े हैं एक दो तीन एक फंदा हमें बढ़ाना है इसलिए यहां पर इसको आगे करके फंदा बढ़ा लेंगे एक फंदा बनाएंगे दो का एक करेंगे धागा आगे एक बर दो बर तीन बर और ये चार बर हमने कर लिया धागा आगे करेंगे चार बर कर रहा था एक दो तीन चार फंदे तीन बड़े थे एक दो तीन तो अब हम एक फंदा और इसको बढ़ाएंगे एक फंदा बनाएंगे दो काई करेंगे धागा आगे एक बारी हो गया दो बारी हो गया तीन बारी हो गया और ये चार बार हो गया चार घटे हैं तीन बढ़े हैं एक दो तीन धागा आगे करेंगे और ये आखिर के फंदे बना लेंगे 15 सलाई पूरी हो गई यह 16 सलाई है और यह उल्टी सलाई है उल्टी सलाई उल्टी बनाएंगे पूरी उल्टी बनाएंगे 16 सलाई पूरी हो गई सीधी सलाई है और 17 सलाई है अब देखिए एक फंदा बनाएंगे दो का एक धागा आगे दो का एक धागा आगे फिर दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे फिर दो का एक करेंगे देखिए दो, चार, छे, आठ, दस यह दस हो गए यह पैटन हमारा यहां से पूरा होगे दसकलाई का अब यह सत्वी सलाई है तो पूरी सलाई ऐसी बनाएंगे धागा आगे और दो का एक धागा आगे दो का एक जितने भी आपके फंदे हैं सत्वी सलाई में ऐसे बनाएंगे फिर अठारवी सलाई उल्टी और यह पैटन बनता जाएगा इसको आप स्काफ में डालेंगे या मफलर में शॉल में डालेंगे तो भी बहुत अच्छा लगता है किसी भी प्रोजेक्ट में इसको डाल सकते हैं बहुत सुंदर यह बनकर आता है ऐसे बार्डर भी इसको यूज़ कर सकते हैं छोटा सा बना लीजे ऐसे बार्डर वो बन जाएगा देखिए यह पूरी सलाई ऐसे बन गई है और यह दस दस फंदे हो गए दो चार छे आठ दस दो चार छे आठ दस वही फंदे हमारे आ गए ठीक है ना फिर यह दागा आगे करेंगे और एक फंदा आखिर का बना लेंगे 32 फंदे थे 32 हैं आखरी सलाई है और यह ठार में सलाई है इसको पूरा उल्टा बना लेंगे यह पैटर एक बार का हमारा पूरा हो जाएगा उल्टी सलाई पूरी उल्टी अठारा सलाई हो गई और यह पैटर भी पूरा हो गया इनी अठारा ठारा सलाई को रिपीट करेंगे और दस दस फंदे लेकर आप जितना भी बनाना चाहें जितने भी फंदे लेना चाहें उतने ले सकते हैं ऐसे बार्डर भी इसको आप इत डेखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें